नमस्कार संगवारी हो अभी तक हम देखे रहें कि जो लाग के घर है ओमा ले बच के पांडो मन ओमन पहुंचे हैं एका चक्र नगरी में जो एका चक्र नगरी है ओमा वान एक ब्रामण के घर मा रूखे हैं अव बिक्षा मांग के घर लवटें तो जो माता कुंती है वो जो खाना मिले रहे वोला दो भाग करें एक भागला पूरा भीमला दे अव वांकी के जो एक भाग रहे तिला अपन जो चारो भाई और खुद पाच भाग करके वोला खाएं तो भीम के खुराग बहुँच जादा रहे तो दिनो दिन जो भीम है वो दूबला पतला हुआ जाए तो यह ला देख के जो युधिश्टीर है जो बड़े भाईया है और जो माता कुंती है वोन के जिन्ता भीम समय समय में काम करे तो उला एक बड़ा सा घळा बना के ओला जो कुमार है गिप्ट करे अब जो है जो भीम है वो जब भिक्षाटण वर निकले तो ऑपन बड़ा सा घळाला लेके निकले आउसपास के घाओं के जो लाइका मन रहे है उला देक बड़ा हास है और पांडव मके चारो भाई उमन गए रथें विक चाटन के लिए तब मातकुंतिय सुन्थे कि जो ब्राम्हन के घर में वाया हुए ब्राम्हन में चरचा करत रथें उमन कि जो पती है कहात रथे कि आज मैं चल देत हूं राक्षस के भोजन बने बाओ और तुमन के जिन्दगी सलामत रही तो तुमन जी यत खात रही हैं इसे कहके तो जो अगर पतनी हैं उगर बात लak अटके कहता रहते कि नहीं जी, मैं मर जात हूँ, मैं तो कमाये खाये भी नहीं सकाँ आप मन जिन्दर रही है तो दूसरी पतनी यह ला सका था और जो परिवार है उकर पालन पोसंड कर सका था तो जो उकर पती है का थे धिकार है इसे जीवन लग की कैसी बात करते हो प्रिये ऐसे करके जो अपन पत्नीला उहा समझा थे और उला देख के जो उकर बेटी रह थे उहा कते पीता जी आप मैं मुला राक्षास करा भेद इतना मा देख के जो छोटे बेटा रहा थे सबसे वह अड़न डल लेकर खड़े होके का थे नई पीता जी मैं तो ओल डाक्षास मैं मार देख के जो परिवार में चिंता जनक महौल बने है तो ओला देख के जो माता कुंती है वहा ब्राम्हन कर पूश थे कि का समस्या महूल बताया का का थे अतना देन के तुमन के घर महा हो तो जो ओ ब्राम्हन है वह बताते कि पास के जो जिंगल है गूफा में एक भख नाम के राक्षास रहते और वो ओहा तेरा साल ले हमला परसान कर रहते और रोज हर एक परिवार के एक एक आदमी मन वोकर भख खाना लेके ज आजा है वहा का कहें निकम्मा आदमी है अः वहा हमर जब उल्ला यह समस्या के बारे में बताय से तब वह ile समस्या के समधान नहीं करीस अहों कही तुमन अपण मन निपठ लेवा तो हमर गया कि मन क्यों कर दें कि एकक परिवार के एकक जिन जाके जो राक्षा से उकर भोग बन जातें तो आज हमर पारी है ता आज मैं सोचा थों कि हमर पूरा परिवार लजाके राक्षा के भोग चड़ा दो तो माता कुंती है इतना बातल ध्यान से सुनतें और जो भीम सेन रथे जो घर में रुके है उक मन एकर उपकार चुकाय के मौका देवा कि मोर पांश ठोपेटा है उमा के एक ठोपेटाल में भेड़ दे थूं और जो राक्षा से उला खाना देके आ जाई ही तो जो ब्राम्हाने वो कथे आप कैसे बात करते हो आप लोग अतित्यों भगवान की तरह होते हो तो आप मन कैस इसे बात करा था इसे कहके माता कुंती लगा थे तो जो माता कुंती है वहा उला समझा बुझा के फिर यह सब ले थे कि हां हमाने एक बैटाला भेज़ को तो जो यूधिश्टी रथे बड़े भईया रथे तो हा थोड़ा सा हिच के चात्र में माता जी आप कैसे कर रहे है अब का चीछ है गाम मा जतना खाना वाना हैं लेके एक बड़े से जो काबल थे गाड़ी मा गाड़ा मा रखे गई यह ओमा खाना वाना जतना भी हवे कावाला मर रखे अब उला लेके जाय के बारी है भीमसेन के तो भीमसेन है गाड़ी धरी सव उला पेलत पेलत लेके पहुँचके उकर गुफा के सामने काकर बकासूर के तो बकासूर के गुफा के सामने बैट के जतना भोजन ला रहा है खुदे खात रहे और घड़िस कोई खाना लगे आ है की नहीं कहके तब देखिश के कोई आदमी मस्त बाइटके खाना लखा थे पाथ़ी लेघ़र के ताभा उकर घुस्ता चड़ीस और चिला है तो भीम से पाशो देर देर कहाते है अरे यार थिए खानवा न खाया दिनाना यह से करहें कि तब जब बहुत सब defund the top 10 झाले टोगर्वा आपन डीरे रहाँ अब कहा थे कि थो ठोड़ा सरायार कॉरे देयार कहा थे आइसे कहा के भीमसे ना मजाखिय महौलमा बकालवा से पंगह लेवा थे अब उकरबादा जो भीमसे ने उठीज़ कहा झाल जा अब चल उड़ जा ऐसे कहा के फिर बकाशूर przepी गहमासान मतलब पूरे ही एक पक्षि युद्ध गया सका थे कि जो भीम है उला उठा के पटक दे फिर बकासूर बकला के उठे फिर उला उठा के पटक दे ऐसे करके मूँ के भलम पटक दीस आओकर रेड के हड़ीला अपन कोहनी मार के उकर पीठमट तोड़ दीस तो ऐसे करके जो भीम है बकासूर के बद करीस आओ उला लाके जो न का सूर के वद होगी अब आगे की कहानी ला अगली वीडियो में देगो धन्यवाद